गुड मॉर्निंग एवरीवन, क्या हाल चाल है? मेरा नाम है jatin khatri, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Ishaan Designs में। तो आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं वो है cloth store के interior के बारे में। आप इस वीडियो के एंड तक बने रहें ताकि मैं आपको एंड में बता पाऊँ कि हमने इसको प्लान किस तरह से किया था, इसका एलिवेशन किस तरह से है, इसका बजट कितना रहा था, इसके ओनर कौन है और किस तरह से इसका बेसिक प्लान हुआ था, फंक्शन हुआ था, ताकि आपको भी आइडिया रहे कि अगर आप अपना भी शोरूम बनवा रहे हैं तो किस तरह से बनवाएं, किस तरह से प्लानिंग करें, क्या क्या चीज़ें लगाएं, क्या चीज़ नहीं लगाएं। और हमारे सामने ये बैठे हैं शॉप के ओनर देवाराम जी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरुआत करेंगे हम एंट्री से। तो एंट्री एक तो फर्स्ट फ्लोर पे है, उसकी वजह से हमने सीढ़ी के ऊपर इस शॉप का नाम लिख रखा है और आगे एक गेट दिया हुआ है जिसके अंदर ग्लास लगा रखा है जिसमें सारा डिस्प्ले होता है। एंट्री करते ही सामने की तरफ पूरा का पूरा शोरूम डिस्प्ले होता है, जहाँ पे फ्लोर के अंदर हमने मैटिंग बिछा रखी है और यहाँ पे एक काउंटर टेबल है जहाँ पे ओनर खुद बैठे हैं। तो जो इनिशियली प्लान हुआ था वो कुछ इस तरह से प्लान हुआ था कि जो एंट्री टेबल है वो सामने की साइड लगनी थी, पीछे ग्लास थोड़े डिज़ाइनर लगने थे, दो एसी के पॉइंट थे और बढ़िया सा डिस्प्ले था और कुछ डमी लगने थे और सारा साथ में दीवार के ऊपर जितना डिस्प्ले हो सकता था हमने पूरा कंप्लीट डिस्प्ले पूरा दीवार के ऊपर ले लिया था। तो इस तरह से कुछ बेसिक प्लान हुआ था जिसके अंदर कुशन के साथ में काफ़ी सारे सोफ़े भी थे और नाम भी साथ में हमने हाईलाइट किया था। और इसके साथ में जो शॉप में कपड़े रखने के लिए जो जगह थी वो जगह भी हमने पूरी की पूरी बॉक्सेस के हिसाब से प्लान की थी। तो इसका एलिवेशन जो है कुछ इस तरह से दिखता है, जिसको हमने एसीपी शीट के वर्क के अंदर करवाया है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है और बन के उभर के बाहर आ रहा है। तो चलिए अब वापस अंदर चलते हैं और जानते हैं एक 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 चीज़ के बारे में। तो एंट्रेंस करते ही काउंटर टेबल है। काउंटर टेबल के पीछे आप देख पा रहे हैं वॉलपेपर है, जहाँ पे सीसीटीवी की पूरी कैमरा की आउटपुट लगा हुआ है। साथ में जो हमने बॉक्सेस दिए थे स्टोरेज के लिए वो एक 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 बॉक्स को प्रॉपरली प्लान किया हुआ है, उसी तरीके से बनाया हुआ है। उसके ऊपर हमने इनर में वाइट लेमिनेट और उसके ऊपर हमने ब्राउन कलर की डार्क लेमिनेट लगाई है और साथ में पीछे की तरफ ग्लास दिया हुआ है। मिरर हमने काफ़ी जगह काम में लिए हैं ताकि पूरे शोरूम के अंदर अट्रैक्टिव लुक आए और जो भी कोई तैयार हो तो उस मिरर के अंदर खुद को देख के खुश हो सके। इस तरह से आप जो ऐसे नीचे देख रहे हैं पूरे के पूरे सामान रखने के लिए हमने प्रॉपर वे में जगह बनाई थी और नीचे कुशन और प्रॉपर वे में लगा हुआ है सारा तरीके से। साथ में फॉल सीलिंग के अंदर हमने लाइटिंग भी काफ़ी अच्छी काम में ली है और जो इसमें लगा हुआ है सारा सामान वो एक प्रीमियम रेंज एक अलग कैटेगरी में रखा हुआ है और जो नॉर्मल सामान रेगुलर यूज़ में आता है वो अलग कैटेगरी में रखा हुआ है। जो कट पीसेस आते हैं वो अलग कैटेगरी में है, दुपट्टे वगैरह जो आते हैं वो अलग कैटेगरी के अंदर रखे हुए हैं, ड्रेस या फिर पूरे वेस्ट जिसको बोलते हैं राजपूती पोशाक वगैरह वो एक अलग कैटेगरी में रखे हुए हैं। तो पूरा वे यानी कि जितने भी आइटम थे सब एक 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 आइटम प्रॉपर वे में प्लान हुआ था। रिक्वायरमेंट सारी क्लियर थी, सामान सारा भरना था, तो हमने एक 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 आइटम के लिए पूरा स्पेसिफिक जगह बनाई है। एंट्री के अंदर पूरे पोशाक दुपट्टे रखे हुए हैं, उसके बाद में पोशाकें, पोशाकों के बाद में जो कट पीस के लिए जो पट दुपट्टे आते हैं वो कट पीस वाले दुपट्टे, और फिर अंदर जो है वो जोड़ टाइप के कपड़े रखे हुए हैं अंदर। इस तरह से ये पूरा का पूरा प्लान हुआ था शोरूम। जो एक्चुअल में हमने इसके लिए बजट जो इनिशियल रखा था वो साढ़े तीन से चार लाख के बीच में प्लान में रखा था, लेकिन लाइटिंग और वॉलपेपर और मिरर, इलेक्ट्रिसिटी आइटम और कुशन वगैरह को सबको मिला के ये तकरीबन बजट हमें साढ़े पाँच लाख से बाहर के बाहर गया है। क्योंकि इसके अंदर हमने एक तो एलिवेशन भी इंक्लूड किया है और जो लाइट के सारे पॉइंट थे, लाइटिंग हमने काफ़ी अच्छी करवाई है, एसी भी इसमें लगा रखा है ताकि शोरूम जो है पूरा तरीके से ठंडा रहे, और फॉल सीलिंग हमने कंप्लीट करवाई है। तो बजट के हिसाब से ये प्लान हुआ था और फिर बाद में इसका बजट हमने इंक्रीज़ कर दिया, जिसकी वजह से इसका बजट काफ़ी अच्छा हो गया है। लेकिन इस शॉप का लुक भी बहुत अच्छा आ रहा है। जो मैंने इसको प्लान किया था वो इस तरह से किया था कि एंट्री करते ही आपको एक बढ़िया सा डिस्प्ले दिखता और इसके अंदर लाइटिंग काफ़ी अच्छी होती, मिरर भी दे रखे थे और कुछ डमी लगाए थे मैंने जिसमें वो शो ऑफ करने के लिए अच्छा दिखता है। उसके अलावा इसके अंदर कुछ माइनर चेंजेस हुए, उसके बाद ये शोरूम वैसा का वैसा है जैसा हमने इसको इनिशियली प्लान किया था। तो ये दिखने में काफ़ी अट्रैक्टिव है। आपको ये शोरूम कैसा लग रहा है मेरे को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही आपका अगर अपने शोरूम का डिज़ाइन बना रहे हैं तो आप क्या चीज़ें ध्यान में रखेंगे। देखिए, शुरू में इसका जो काम हुआ था, हमने इसके अंदर फॉल सीलिंग पहले करवाई थी, उसके बाद लकड़ी का काम किया कच्चा, उसके बाद हमने इसकी लेमिनेट डिसाइड करी और इसको किस तरह से हाईलाइट करना है उस तरह से इसको ऊपर के अट्रैक्टिव चीज़ों को हाईलाइट करा था। और इसके एसी और लाइट फिटिंग के पॉइंट्स सबसे लास्ट में हुए हैं, यानी कि सारा कच्चा काम हो गया था लकड़ी का, उसके बाद हमने इसकी फिटिंग करवाई थी। तो इस तरह से ये पूरा पूरा शोरूम बना था। आप अपना शोरूम बनाएंगे तो किस तरह से बनाएंगे मेरे को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही Telegram Channel की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ मेरे से टेलीग्राम पे जुड़े और अगर आप अपना शोरूम बनवा रहे हैं तो मुझसे कोई सलाह चाहते हैं तो मेरे से सलाह ले सकते हैं। और इस तरह का अगर आपको वीडियो बना के चाहिए पूरा कंप्लीट डिज़ाइनिंग के साथ में तो वो भी आपको मिल जाएगा। आप मेरे से Telegram Channel पे जुड़ें। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें।